स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका चलिए दोस्तों शुरू करते हैं area related to circle हमने introduction पढ़ लिए दोस्तों तो हम लोग साट करते हैं आज area of sector दोस्तों हम लोगों ने देखा था पिछले लेक्चर में हमारे circle के sector और segment को के से find out किया जाता है हम लोग आज निकालने जारे area of sector दोस्तों सबसे पहले मैं आपको formula सब्सक्राइब आता हूं area of sector sector क्या होता है पिछले lecture में जैसा कि हमने देखा था एक circle को हम center के through यदि किसी part में cut कर दे किसी particular angle की value के साथ तो वहां हमारा sector होता है दोस्तों यहां पर आप देख पा रहे होंगे यह पार्ट हमारा sector कहला है का जो highlighted है दोस्तों A, O, B is our sector or circle this okay whose radius is equals to nothing we can let it be 7 cm हम इसको 7 लेकर चलते है और theta हम लोग assume कर लेते है 60 degree दोस्तों हम लोग इसको solve करेंगे इस example को but उसके पहले हम लोग area of sector देखेंगे कि actually area of sector निकाला के से जाता है उसका formula क्या होता है तो दोस्तों area of circle आप जानते ह होंगे pi r square तो आपको area of sector के लिए theta upon 360 का इस pi r square में multiply करना होगा that means theta upon 360 multiply by pi r square is the area of sector दोस्तों आपको समझ में आई क्या होगा हम लोग यहाँ पर theta वाले part का area find out करना चाहते पूरे 360 area से तो हम लोग outhouse जो part होता है total part होता है उसको denominator में लिखते और जितना हम desire करते जितना हमें required होता favorable होता है वो हम numerator part में लिखते that means theta वाला part हमने numerator में लिख दिया दोस्तो multiply by whole quantity whole quantity date means दोस्तों पूरा जो circle है उसका area कितना है वो area हमारे पास pi r square है तो यह हमारा formula बनके है दोस्तों अब आपको यहाँ formula देखकर यह judge करना है दोस्तों यदि आपके पास 10th class NCRT के mathematics से 12 chapter से कोई question मनता है तो area of sector में आपको कोई भी question मन जा है दोस्तों कोई भी तरह का question मनेगा तो आपको theta की value और radius r की value यह दो values आपको इसमें से निकालना होगी उसमें से phase करना होगी यदि वो word problem होगा तो word problem में से आपको यह दोनों चीज़े निकालना होगी तो हम लोग यहाँ प तो दोस्तों हमारे पास formula तो given ही है हम यहाँ पर लिख सकते radius radius of circle क्या दे रखी है हमने क्या लिए दोस्तों r को हमने 7 assume किया है और साथी में angle of sector इसको हम लोग angle of sector कहते दोस्तों इसको हम लोग theta से represent कर रहे है और उसको हम लोग यहाँ पर 60 degree रखा है यह दो चीज़े लेने क बात दोस्तों आपको क्या करना होगा area of sector का formula लगाना होगा हम लोग area of sector का formula लगा रहे है दोस्तों यह solution है हमारा जो हमने example अभी create किया है अब हम लोग area of sector लगाते area of sector जो की होता है दोस्तों theta upon 360 multiply by pi r square तो theta कितना है दोस्तों हमारे पास 60 degree put कर दिया upon 360 as it is multiply by pi pi याने की 22 upon 7 r की जो value होती है वो हमारे पास given होती है जो की इस question में 7 है दोस्तों तो हमने 7 का square लगा दिया चलिए दोस्तों solve कर लेते इसको थोड़ा simplify कर लेते 0 to 0 cancel out 6 x 6 x 36 1 upon 6 यहां से residue बचा 22 upon 7 जो की pi की value होती है जो की fixed होती है दोस्तों वो as it is लिख दी हमने multiply by 7 square देट में 7 को 2 times लिखना है तो दोस्तों 7 into 7 लिख दिया 7 to 7 cancel out देख पारे हैं दोस्तों हम लोग up and down 22 and 6 दोनों 2 के factors होते 236 212 11 times में 22 गडिया 1177 and denominated by 3 यहां पर हम लोग देख पारें दोनों दोस्तों दोनों चीज़े जो है numerator and denominator दोनों एक table पे belong नहीं करती है मैं से cut नहीं सकती है और हमारी radius जो थी वो centimeter में थी तो हमारा area जो होगा centimeter square में आ जाएगा जो भी dimension का unit होगा उस unit के हमको square unit लेना होगी क्योंकि हम लोग area find out कर रहें दोस्तों यहां पर हमने centimeter 7 centimeter को 7 centimeter से ही multiply किया था centimeter square इसलिए हम area को हम इशे square unit में लिखते है दोस्तों और इसी तरह आप hence करके therefore करके लिख सकते है hence the area of area of sector या given sector is equals to 77 upon 3 centimeter square this is your final answer दोस्तों